उधर दिल्ली की शराब नीति के मामले में आम आदमी पार्टी के तमाम नेता इन दिनों जेल में हैं और कल देर शाम ईडी ने इसी मामले में अरविंद केजरीवाल को भी समन भेजा है, जिसके बाद से भाजपा आप पर और ज्यादा हमलावर हो गई है। भाजपा ने अरविंद केजरीवाल पर हमला बोलते हुए कहा कि जो केजरीवाल ईमानदारी का सर्टिफिकेट दिया करते थे, आज उनकी विश्वसनीयता ही सवालों के घेरे में है।
दिल्ली शराब घोटाले में आम आदमी पार्टी के नेताओं मनीष सिसोदिया, संजय सिंह के बाद अब अरविंद केजरीवाल पर शिकंजा कसता जा रहा है। दिल्ली एक्साइज पॉलिसी मामले में मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को प्रवर्तन निदेशालय ने नोटिस भेजकर गुरुवार को पूछताछ के लिए बुलाया। इसके बाद विपक्षी दलों ने केजरीवाल पर हमला तेज कर दिया है। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहा कि जो पार्टी ईमानदारी का प्रमाण पत्र देती थी, वो आज भ्रष्टाचार में व्यस्त है।
जो ईमानदारी के सर्टिफिकेट देते थे उनका कैसे एक के बाद दूसरा मंत्री जेल गया और जेल के बाद बेल भी नहीं हुई। और आप पिछले आठ नौ वर्षों की कड़ी एक के बाद दूसरी देखिए कि कैसे व्यापक भ्रष्टाचार आम आदमी पार्टी ने दिल्ली से लेकर पंजाब तक किया है।
आबकारी नीति के मामले में घिरी दिल्ली सरकार को आड़े हाथों लेते हुए बीजेपी नेता रविशंकर प्रसाद ने कहा कि ईमानदारी का सर्टिफिकेट देने वाले मंत्री आज खुद जेल की हवा खा रहे हैं।
केजरीवाल जी इस्तीफा करेंगे कि नहीं करेंगे, ये ऐसा विषय आपने उठाया है जिस पर मुझे बहुत गंभीर चिंतन करना पड़ेगा कि वो करेंगे नहीं करेंगे, देखा जाएगा, स्थिति आए दीजिए। लेकिन एजेंसीज क्या करेगी, it is none of our concern.
उधर दिल्ली में आप पार्टी नेता गोपाल राय ने आरोप लगाया कि भाजपा के लोग ईडी के जरिए केजरीवाल की गिरफ्तारी की तैयारी कर रहे हैं।
कोई भी कोशिश करके किसी भी तरह से विपक्ष की जो आवाज मजबूत हो रही है देश में, उसको रोकने की कोशिश हो रही है और उसका भी ये संकेत दिख रहा है।
दिल्ली में 17 नवंबर 2021 को नई आबकारी नीति लागू की गई। नई नीति से दिल्ली में शराब का पूरा कारोबार प्राइवेट प्लेयर्स को सौंप दिया गया। आरोप है कि इसके बदले आपके नेताओं ने रिश्वत ली और पार्टी की भी फंडिंग हुई। जब इस मामले की जांच शुरू हुई तो केजरीवाल सरकार ने नई शराब नीति रद्द कर दी। Bureau report, DD news.